दोस्तों ओ एम जी टू और गदर टू के चक्कर में हमने एक बेहतरीन फिल्म को भुला दिया है। वास्तव में ये एक वेब सीरीज है जिसमें आपको कमाल के डायलॉग और बेहतरीन एक्टिंग देखने को मिलती है। मैं बात कर रहा हूँ कमांडो फिल्म के बारे में। दोस्तों, ये फिल्म कमाल के डायलॉग और जबरदस्त एक्शन से भरी हुई एक बढ़िया फिल्म है। दोस्तों, इस फिल्म को दूसरी फिल्मों की तरह ही ग्यारह अगस्त को ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया था, तो इस वजह से लोगों ने इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, जबकि देखने में दूसरी फिल्मों से ज्यादा बेहतर है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इसी फिल्म की पूरी कहानी के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस फिल्म की शुरुआत पाकिस्तान की एक प्रयोगशाला से शुरू होती है, जहां उनके वैज्ञानिक एक ऐसे वायरस को तैयार कर लेते हैं जिसके दम पर वो हिंदुस्तान को झुका सकें। लेकिन ऐसा हो नहीं पाता, क्योंकि पाकिस्तान की लैब में ही भारत का एक जासूस होता है जिसका नाम क्षितिज है, जो इस बारे में विराट को बता देता है। असल में यही फिल्म का कमांडो है, यानी प्रेम परिजा। इनका फिल्म में नाम है विराट। तो दोस्तों, जिस समय वायरस को भारत में फैलाने के लिए उसे बाहर भेजा जाता है, उसी समय विराट उन लोगों को ढूंढकर वायरस को आग लगा देता है और उस वायरस का एंटीडोट बनाने के लिए उसका सैंपल भी ले लेता है और उन लोगों को मार देता है। और उनमें से एक आतंकवादी जिसका नाम रहमान है, उसे गाड़ी में डालकर उठा लाता है। दूसरी ओर क्षितिज उस लैब के पूरे सिस्टम को बर्बाद करने के लिए अब्बास से कुछ सीक्रेट चीजें मांग लेता है, जैसे कि अशफाक के फिंगरप्रिंट और उसका वॉइस क्लोन, जिससे कि उसे लैब के अंदर जाने में आसानी हो जाए। उधर बिना कोड के उस वायरस के बारे में जानकारी लेना बड़ा ही मुश्किल था, इसलिए विराट उस पकड़े हुए आतंकवादी यानी रहमान से ही पूछने के लिए सोचता है, जो अभी होश में नहीं था। अब पाकिस्तान में क्षितिज के डमी प्रोफाइल के सोर्स कोड को हैक कर लिया जाता है, जिससे उन्हें क्षितिज के बारे में पता चल जाता है। इसके बाद विराट क्षितिज को वहां से भागने के लिए उसे फोन करता है, लेकिन वो फोन नहीं उठाता, क्योंकि क्षितिज आज पूरे लैब के सिस्टम को ही बर्बाद करने वाला था। इसलिए वो लैब के अंदर घुस जाता है और सिस्टम को ओपन करने के बाद उसका पासवर्ड बदल देता है, जिसे बाद में ओपन करने के लिए उस नए पासवर्ड को वो एक पेन ड्राइव में सेव कर लेता है। और जैसे ही वो लोग उसे पकड़ने के लिए आते हैं, क्षितिज कुछ ऐसा करता है कि जिसकी वजह से पूरा सिस्टम ओवरहीट हो जाता है और वो सिस्टम परमानेंटली ऑफ हो जाता है। और बाहर निकलते समय उस पेन ड्राइव को वो किसी की जेब में डाल देता है, लेकिन क्षितिज को पकड़ लिया जाता है और विराट को पता चल जाता है कि क्षितिज को पकड़ा जा चुका है। अब पाकिस्तान कहता है कि हिंदुस्तान ये कबूल करे कि क्षितिज एक हिंदुस्तानी जासूस है, नहीं तो उसे मार दिया जाएगा। अब क्षितिज को बचाने के लिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी आईसीजे में ले जाने के लिए बात करते हैं, लेकिन उससे पहले ही क्षितिज को पाकिस्तान में मीडिया के सामने एंटी नेशनल एक्टिविटी के तहत गिरफ्तार किया गया है, ऐसा वो लोग दिखा देते हैं, जिससे कि उसे बचाने के सभी रास्ते बंद हो जाते हैं। अब क्षितिज की पत्नी टीना को भी दिखाया जाता है, जो कि पेट से थी। उसी से मिलने के लिए विराट उसके घर आकर उससे मिलता है और क्षितिज के बारे में सब कुछ बता देता है और ये सुनकर वो थोड़ी परेशान सी हो जाती है। इसके बाद क्षितिज को दिखाया जाता है, जिससे पेनड्राइव के बारे में जानने के लिए उसे टॉर्चर किया जाता है। दूसरी ओर पाकिस्तान में पता चलता है कि वायरस का एक्सेस सिस्टम ब्लॉक हो चुका है और उसे फिर से एक्टिवेट करने के लिए उसी पेन ड्राइव की जरूरत होगी, जो कि क्षितिज ने पहले से ही किसी की जेब में डाल दी थी। इसीलिए जाफर फहीम को फोन करके कहता है कि कैसे भी करके क्षितिज से पूछो कि पेन ड्राइव कहाँ है। दूसरी ओर विराट अपने सीनियर यानी मेजर बख्शी से क्षितिज को वहां से छुड़ाने की बात कहता है। इस पर मेजर उसे जाने से मना कर देते हैं, लेकिन विराट नहीं मानता और आखिर में उसे जाने की परमिशन मिल ही जाती है। अब क्षितिज को दिखाया जाता है जिसे बुरी तरह से टॉर्चर किया जाता है, जो टॉर्चर के समय ही बेहोश हो जाता है। अब मुराद को दिखाया जाता है जो उसी लैब में काम करता था और वो पेन ड्राइव भी उसी के घर में रखी हुई दिखाई जाती है। इसके बाद जाफर के पास उसके किसी जासूस का कॉल आता है जो बताता है कि हमारे बंदे को होश आ गया है और उससे भारतीय एजेंट उसका मुंह खुलवाने के लिए ट्रुथ सीरम का इस्तेमाल करने वाले हैं। फिर जाफर कहता है कि तुम्हें किस लिए रखा हुआ है और जो वायरस वहां पर है उसे ढूंढकर खत्म कर दो। अब विराट पाकिस्तान जाने से पहले अब्बास के जरिए उस जेल की सभी डिटेल निकालने के लिए कहता है जिस जेल में क्षितिज बंद था। इसके बाद विराट बॉर्डर के तारों को कट करके चोरी से भेड़ों के साथ अंदर पाकिस्तान के जंगलों में घुस जाता है और इधर उस आतंकवादी यानी रहमान के पास स्मिता आती है, लेकिन उस समय वो पूरे होश में था। और फिर दो लोग और अंदर आते हैं और वो उन दोनों लोगों को गोली मारकर डॉक्टर के भेष में निकल जाता है। और दूसरी तरफ विराट देखता है कि कुछ आतंकवादियों ने बच्चों को मारने के लिए पकड़ा हुआ है ताकि वो हिंदुस्तान सरकार से अपनी बात को मनवा सकें, लेकिन विराट उन पर हमला कर देता है और यहीं पर एंट्री होती है अदा शर्मा यानी भावना की, जो उसे मरने से बचा लेती है। और फिर ये लोग सभी को मारकर ये लोग क्षितिज को जेल से बाहर निकालने का प्लान बनाते हैं। अब स्मिता मेजर बख्शी को बताती है कि उस आतंकवादी ने उसके सर पर किसी भारी चीज से हमला किया था और वो बेहोश हो गई और जब उसे होश आया तो बाकी दोनों ऑफिसर मारे जा चुके थे। फिर बख्शी कहता है कि सभी चेक पोस्ट और सभी बॉर्डर स्टेट को अलर्ट कर दो। फिर बख्शी पूछता है कि उसके पास हथियार कहाँ से आया, क्योंकि आतंकवादी तो अस्पताल में बेहोशी की हालत में पहुंचा था। अब विराट और भावना दोनों सहीवाल पहुंच चुके थे, जो किसी होटल में रुकते हैं और वहीं पर अब्बास भी उनकी मदद के लिए पहुंच जाता है। इसके बाद अब्बास उन्हें एक मक्खी जितने ड्रोन की मदद से जेल की पूरी डिटेल उन्हें दे देता है। उन्हें पता लग जाता है कि जेल में कहां पर कैमरे लगे हैं, दीवारें कितनी ऊंची हैं और सिक्योरिटी कितनी है। इसके बाद ये तीनों लोग गाड़ी में चल देते हैं और जेल के नजदीक पहुंचकर बिल्डिंग के अंदर स्पाई कैमरा भेज देते हैं, जिससे कि क्षितिज को पता चल जाता है कि उसकी टीम उसे लेने के लिए वहां पर पहुंच चुकी है। इसके बाद जाफर को भी उसी जंगल में दिखाया जाता है जहां से विराट और भावना उन आतंकवादियों को मारकर अंदर घुसे थे। वहां उसी लड़की का यानी भावना का ब्रेसलेट जैसे कुछ सबूत उनके हाथ लग जाते हैं, जिन्हें वो फौरन से जांच के लिए भिजवा देते हैं। इधर ये तीनों लोग गटर के ढक्कन से होते हुए जेल के नीचे टनल यानी एक गुफा में पहुंच जाते हैं और प्लान बनाते हैं कि क्षितिज को बाहर कैसे निकाला जाएगा। और उधर जाफर फैजल से पेन ड्राइव के बारे में पूछ रहा था तो वो बताता है कि हमने कल बढ़िया हैकर को बुलाया है ताकि पेन ड्राइव के बिना ही ये मसला हल हो जाए। और अब तक ये लोग जेल के अंदर पहुंच चुके थे लेकिन जैसे ही बाहर जाने के लिए बाहर वाला गटर का ढक्कन हटाया जाता है, विराट देखता है कि बाहर एक सिपाही बैठा हुआ है, इसलिए विराट अब्बास से मदद के लिए कहता है। अब रहमान को लैब के अंदर दिखाया जाता है, जो दूसरे व्यक्ति की ड्रेस को चाकू से काट कर दरवाजे को लॉक करके बाहर निकल जाता है, जिससे उस व्यक्ति की वहीं पर मौत हो जाती है। लेकिन रहमान को गार्ड देख लेते हैं, लेकिन फिर भी रहमान वहां से भाग निकलने में कामयाब हो जाता है। इसके बाद ये कहानी इन तीनों लोगों पर आती है और इनको निकालने के लिए एक कार ठीक ढक्कन के बराबर में खड़ी हो जाती है, ताकि इनको निकालते समय सिपाही इन्हें देख न पाए। लेकिन वो फिर भी इन पर शक करते हुए इनके पास ही आ जाता है और जब वो उसके रोकने पर भी नहीं रुकते तो वो उस गाड़ी का फोटो लेने लगता है। अब जाफर को दिखाया जाता है और वो हैकर से कहता है कि मुझे सिस्टम का एक्सेस जल्द से जल्द चाहिए। दूसरी ओर मेजर बख्शी अपने लोगों की लाश को देखने के बाद स्मिता से कहता है कि मुझे डिपार्टमेंट के हर उस बंदे का नाम चाहिए जिस पर जरा सा भी शक हो। दूसरी ओर हैकर उस सिस्टम को ऑन कर देता है, मगर वो थोड़ी ही देर में शट डाउन हो जाता है। अब हैकर बताता है कि ये एक फेल से प्रोग्राम है, अगर हमने कुछ और किया तो लैब को नुकसान भी हो सकता है। अब जाफर सभी पर चिल्लाने लगता है और दोनों को थप्पड़ मारकर वहां से बाहर निकाल देता है। अब जाफर कहता है कि सभी लैब वालों को लाइन में लगाओ, वो पेन ड्राइव उन्हीं में से किसी के पास होगी। अब स्कूल में एक बच्चे को दिखाया जाता है जो पढ़ने की बजाय खिलौने से खेल रहा था और स्कूल टीचर उसे देख लेती है और उस खिलौने को ले लेती है और कहती है कि कल अपने वालिद को लेकर आना और ये खिलौना लेकर जाना। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये थी कि वो पेन ड्राइव भी उसी खिलौने में लगा हुआ था। और इधर ये तीनों लोग जिस गाड़ी में बैठकर भागे थे उसे ये लोग एक कचरे वाली जगह पर ले आते हैं ताकि इन्हें कोई ढूंढे नहीं। और फिर बल्ली यानी सरदार उन्हें खाने पीने के लिए अपने घर ले जाता है। अब मेजर बख्शी कहता है कि जाफर क्षितिज से हर लिंक को खत्म करने की कोशिश करेगा, यानी हो सकता है कि वो उसकी पत्नी यानी टीना को मार दे, इसलिए उसकी सिक्योरिटी बढ़ा दो और इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए। अब रहमान टीना को मारने के लिए उसके पास पहुंच जाता है, लेकिन वो गाड़ी आते देख समझ जाता है कि टीना की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। अब अब्बास टीम को समझाता है कि जेल के सभी दरवाजे इलेक्ट्रॉनिक हैं, इसीलिए बिना की कार्ड के कोई दरवाजा नहीं खुलेगा। अब ये सोचते हैं कि अगर बिजली को गुल कर दे तो फिर विराट कहता है कि उनके पास बैकअप जनरेटर है जो पावर जाते ही ऑन हो जाता है, इसीलिए हमें जेल के अंदर का कोई एक आदमी चाहिए। इस बात पर बल्ली सागर नाम के आदमी का सुझाव देता है और इसीलिए उसे भी पैसे देकर काम करने के लिए राजी कर लिया जाता है। इसके बाद स्मिता टीना से कहती है कि घबराने की जरूरत नहीं है, हमने तुम्हारी सिक्योरिटी बढ़ा दी है। इसके बाद फिर से क्षितिज को टॉर्चर करते हुए दिखाया जाता है, लेकिन वो अब भी पेन ड्राइव के बारे में कुछ नहीं बताता। अब विराट सागर से कहता है कि तुम्हें सिक्योरिटी रूम में जाकर इस कार्ड से दूसरे कार्ड को बदलना है, इससे हम उनके सिक्योरिटी रूम को हैक कर सकते हैं। फिर सागर सफाई के बहाने से सिक्योरिटी रूम में चला जाता है और बड़ी ही चालाकी से उस कार्ड को बदल देता है। अब फैजल जाफर को उन सबूतों के बारे में बताता है जो उन्हें जंगल में मिले थे। अब जाफर समझ जाता है कि भारत के जासूस चार दिनों से पाकिस्तान में घूम रहे हैं और क्षितिज को निकालने के लिए वो प्लान भी बना रहे होंगे, इसलिए जाफर भी अब सतर्क हो जाता है दूसरी ओर ये पूरी टीम क्षितिज को बाहर निकालने के लिए अपना अपना काम ढंग से समझ लेते हैं कि उन्हें जेल में क्या करना है। जैसे कि अब्बास को जेल के अंदर का काम दिया जाता है और बल्ली को बिजली कट करने का और अब्बास को विराट की फेक आईडी बनाकर देने का। लेकिन जेल में सबसे बड़ी दिक्कत थी फहीम को वहां से हटाने की, इसीलिए मिकी को बोला जाता है कि तुम्हें फहीम को चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाना है और मिकी फहीम को बुलाने से पहले उसकी लड़की से मिलना चाहता था। अब फिर से क्षितिज को टॉर्चर करते हुए दिखाया जाता है, जिससे जाफर फिर से पेन ड्राइव के बारे में पूछता है, मगर वो नहीं बताता। अब जाफर जान चुका था कि क्षितिज को लेने के लिए उसकी टीम पाकिस्तान में आ चुकी है और मिशन भी जारी है, इसीलिए वो फहीम से कहता है कि क्षितिज को जल्द से जल्द ट्रांसफर करने की झूठी खबर को फैला दो, ताकि वो उसे छुड़ाने के लिए जल्द से जल्द यहाँ आए और हम उन्हें पकड़ सकें। इसके बाद क्षितिज की ट्रांसफर की खबर सुनकर विराट उन्हें अगले ही दिन निकालने के लिए सोचता है, लेकिन उसे अब्बास बताता है कि ये एक चाल है, तुम फंस जाओगे। लेकिन विराट ये सभी कुछ जानकर भी सभी को अगले दिन क्षितिज को निकालने के लिए सभी को राजी कर लेता है। अब रहमान किसी को फोन करके बताता है कि टीना के घर अभी काफी सिक्योरिटी लगी है, जैसे ही मौका मिलेगा मैं उसे मार दूंगा। और वो मौका मिलने पर घर में घुस भी जाता है, लेकिन टीना उसे देख लेती है और वो अलार्म बटन को दबा देती है, जिससे स्मिता को पता लग जाता है और वो रहमान को गोली मार देती है। लेकिन इसके बाद टीना काफी डर जाती है। अब फैजल जाफर को बताता है कि हमने हर पॉइंट पर सिक्योरिटी बढ़ा दी है। अब भावना मिकी से फहीम की बेटी सहमत के पास मैसेज करवाती है उससे मिलने के लिए और सहमत भी तैयार हो जाती है। फिर अब्बास विराट को उसकी नकली जेल आईडी और अपॉइंटमेंट लेटर दे देता है। फिर प्लान के मुताबिक सागर पाइपलाइन को ब्लॉक कर देता है। इसके बाद भावना फहीम को कॉल करके कहती है कि सहमत का एक्सीडेंट हो गया है, इसलिए मैं उसे नदीम अस्पताल लेकर जा रही हूँ और आप जल्द से जल्द वहाँ पर आओ। अब कंफर्मेशन के लिए पहले वो अपनी बेटी के पास फोन करता है, मगर उसका फोन नहीं लगता, इसीलिए वो नदीम हॉस्पिटल में कॉल लगाता है, जिसकी कॉल को रिडायरेक्ट करके विराट फहीम को किसी मरीज के आने के बारे में बताता है, इसलिए फहीम भी चल देता है। और दूसरी ओर गार्ड को किडनैप कर लिया जाता है और इसके बाद अब्बास इस मिशन को इंडिया टीम के पास लाइव कर देता है, जिसमें विराट को पाकिस्तान की जेल में जाते हुए दिखाया जाता है, जो जाते ही सिक्योरिटी गार्ड को अपनी आईडी और ट्रांसफर लेटर उसे दे देता है और फिर वो कंफर्म करने के लिए फहीम को कॉल कर देता है। लेकिन अब्बास अपनी तकनीक के जरिए उस गार्ड को फहीम के नंबर से विराट को अंदर आने के लिए कह देता है, जो कि नकली आईडी और लेटर को लेकर गया था। तो इस तरह विराट अंदर पहुंच चुका होता है और अब्बास को बताता है कि मैं अंदर पहुंच चुका हूं। ये सुनकर अब्बास गार्ड को भेजे गए सभी मैसेज को डिलीट कर देता है। इसके बाद सागर बैकअप पावर सप्लाई वाले जनरेटर में एक पाउडर को डाल देता है, जिससे कि वो खराब हो जाए। अब विराट सागर से जाकर मिलता है और उसके मुंह पर मुक्का मारकर उसे बेहोश कर देता है और उसके हाथ पांव पर पट्टी बांध देता है। विराट ने ऐसा इसलिए किया ताकि बाद में सागर पर कोई आंच न आए। इसके बाद विराट जेल में कैदियों वाली जगह पर पहुंच जाता है और फिर वो बल्ली यानी सरदार से पावर कट करने के लिए कहता है, मगर अभी बल्ली कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि वहां पहले से ही दो बंदे बिजली को लेकर डिस्कस कर रहे थे, लेकिन बार बार जोर देने पर बल्ली गाड़ी से ही उस इलेक्ट्रिक बोर्ड को ही उड़ा देता है, जिससे उसमें आग लग जाती है और बिजली कट हो जाती है। उसके बाद बल्ली गाड़ी लेकर भाग जाता है। इसके बाद अब्बास जेल के सभी डिजिटल लॉकरों को खोल देता है, जिससे सभी कैदी बाहर आ जाते हैं, जिससे पुलिस और कैदियों में लड़ाई शुरू हो जाती है, जिसे भारत की टीम भारत में ही ऑनलाइन देख रही थी। अब विराट क्षितिज के पास पहुंच जाता है और भावुक होकर गले मिलकर खुश होते हैं और फिर विराट उसे एक बूस्टर डोज दे देता है ताकि उसमें चलने की हिम्मत आ जाए और फिर क्षितिज को पहनने के लिए कपड़े भी देता है। इसके बाद दिखाया जाता है कि फहीम हॉस्पिटल में पहुंच चुका था। जैसे ही वो रिसेप्शन पर जाकर पूछता है तो वो बताती है कि एक नई लड़की एडमिट तो हुई है, लेकिन उसका नाम नहीं पता है। जब उसे शक होता है
तो वो डायरेक्ट भावना के पास कॉल मिला देता है। अब क्योंकि भावना जानती थी कि
फहीम यहाँ जरूर आएगा, इसलिए वो वहीं पर रुकी हुई थी।
फिर भावना उससे मिलकर बताती है कि
हॉस्पिटल में जगह नहीं थी, इसीलिए उसे क्रिश्चियन हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है और आपका नंबर नहीं लग रहा था, इसलिए मैं यहीं पर रुक गई थी।
यानी भावना ने
फहीम को फिर से बेवकूफ बना दिया था। इसके बाद एक नए बंदे को दिखाया जाता है जो सागर को बंधे हुए देख लेता है, जिसके सामने सागर रोने की एक्टिंग करके बोलता है कि पता नहीं मुझे किसने मारा। और अब वो बंद जनरेटर में फ्यूल को भरकर जैसे ही ऑन करता है उसमें ब्लास्ट हो जाता है, क्योंकि सागर ने उसमें पहले से ही एक पाउडर को मिला दिया था। अब बल्ली फिर से अपनी गाड़ी को लेकर तैयार था। दूसरी ओर देखते हैं कि सभी कैदी मिलकर पुलिस वालों को पीट रहे थे और जेल के अंदर विराट क्षितिज को भी पुलिस वाले कपड़े पहनाकर उसे बाहर लाने के लिए तैयार कर लेता है और लड़ाई का फायदा उठाकर कई से लड़ते हुए विराट उसे काफी बाहर तक ले आता है। इसके बाद एक गार्ड असल से फहीम के पास फोन करने के लिए कहता है, मगर वो बताता है कि काफी देर से बिजी बता रहा है, इसलिए अब फहीम का इमरजेंसी वाला नंबर लगाया जाता है और इनकी ये बात विराट सुन लेता है। इसलिए विराट अब्बास से कहता है कि बोलो जल्द से जल्द वहां से निकले।
भावना को इसके बाद भावना
मिकी को बोलती है कि मेरा काम खत्म हो गया है, इसीलिए तुम भी वहां से जल्द से जल्द निकलो। अब जेल से ही फहीम के पास फोन आता है, जिससे वो सतर्क हो जाता है। अब अब्बास की गाड़ी में जो बेहोश पड़ा था उसे होश आ जाता है और वो अब्बास को मारने की कोशिश करता है, लेकिन अब्बास उसे फिर से पटक देता है, जिससे वो दोबारा बेहोश हो जाता है।
इसके बाद फहीम भावना के पास गाड़ी लेकर पहुंच जाता है।
और वहां पर क्या हुआ ये अभी नहीं दिखाया जाता। इसके बाद इधर विराट क्षितिज को हॉस्पिटल ले जाने के बहाने जेल से बाहर उसे निकाल लेता है, क्योंकि उन दोनों ने ही पुलिस की वर्दी पहनी थी, इसलिए उन पर कोई शक भी नहीं करता। लेकिन जैसे ही वो उस ढक्कन के पास पहुंचते हैं कि तभी वहां पर जाफर आ जाता है और कई कैदियों को गोली मार देता है। ये देखकर विराट अब्बास से कहता है कि मिशन को रद्द कर दो, क्योंकि उन्हें पकड़ लिया गया था। अब जाफर सीधे मेजर बख्शी को कॉल करके बताता है कि अब तुम देखना कि हिंदुस्तान को कैसे नंगा करता हूँ मैं।
इसके बाद भी फहीम ने भावना को पकड़े हुए था।
उसे देखकर जाफ़र कहता है कि ये तेरा इनाम है, जो करना है कर। इसीलिए वो उसे पास के ही एक कमरे में ले जाता है और इसके बाद इन दोनों को जेल के ग्राउंड में पटक दिया जाता है, जहां सभी इनको देखकर चिल्ला रहे थे। दूसरी ओर फहीम
भावना के साथ जबरदस्ती करना चाहता था।
इसीलिए संभावना उसे मारने के लिए एक नुकीली चीज को उठा लेती है। दूसरी ओर इन दोनों से लड़ने के लिए कई कैदियों को बाहर निकाला जाता है, लेकिन इधर संभावना फहीम को मार मार कर उसका बुरा हाल कर देती है और फिर उसे रस्सी से बांधकर उसी की पुलिस वर्दी पहनकर वहां से निकल जाती है। दूसरी ओर इन दोनों के हाथ बंधे हुए थे और कैदी इनकी पिटाई कर रहे थे और जाफर काफर बनकर तालियां पीट रहा था।
इतने में ही भावना वहां आ जाती है।
और उसे गन पॉइंट पर ले लेती है। और इसके बाद विराट बंधे हुए हाथों से ही इन सब की कुत्ते जैसी धुनाई कर देता है और यहाँ पर काफी देर लड़ाई चलती है और विराट एक एक करके सभी को धूल चटा देता है। इसके बाद ये जाफर को अपनी गाड़ी में डालकर दरवाजे को तोड़ते हुए वहां से निकल जाते हैं और ये देखकर हिंदुस्तान में सभी खुश हो जाते हैं। इसके बाद पाकिस्तान में बताया जाता है कि तालिबान के 16 आतंकवादियों ने साहिवाल जेल में दंगे फसाद करने की कोशिश कर रहे थे और जाफर सर की कार्रवाई की वजह से हमने उन्हें मार गिराया। इसके बाद विराट मेजर बख्शी से जाफर की बात करवाता है। अब बख्शी जाफर से कहता है कि अब आप आईसीजे यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाकर अपनी कंप्लेंट मत देना, क्योंकि आपको भी अच्छा नहीं लगेगा जब आप उन्हें बताएंगे कि, कि कैसे हिंदुस्तान ने कोवर्ट ऑपरेशन करके आपकी नाक दोबारा काट दी। इसके बाद विराट उसे गाड़ी से बांधकर चाबी गाड़ी के बाहर रख देता है, लेकिन जाते जाते विराट जाफर को कहता है कि अगली बार दुआ करना कि आपका मेरा सामना न हो, क्योंकि दोबारा मिलते ही मैं तुम्हें जिंदा गाड़ दूंगा। इस बात पर जाफर कहता है चैलेंज एक्सेप्टेड। और इसके बाद ये तीनों वहां से निकल जाते हैं। फिर जाफर को दिखाया जाता है जो हेडफोन लगाकर किसी की बात सुन रहा होता है और दूसरी ओर इन सभी लोगों को दिखाया जाता है जो जश्न मना रहे थे। लेकिन विराट कहता है कि असली मिशन तो अभी बाकी है, क्योंकि अभी तक हमने उस लैब को खत्म नहीं किया है और जब तक वो लैब है तब तक हिंदुस्तान पर खतरा मंडराता ही रहेगा। अब जाफर को दिखाया जाता है जो हिंदुस्तान में बैठे हुए अपने किसी जासूस से बात कर रहा होता है, जो कहता है कि हिंदुस्तान बार बार हमें हराता रहता है, लेकिन इस बार ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब आखिर में एक चौंकाने वाला रहस्य खुलता है, वो ये कि जिसकी वजह से भारत के हर मिशन की खबर जो जाफर को मिलती रहती थी वो कोई और नहीं है बल्कि विराट की पत्नी है, और उसी ने हॉस्पिटल में रहमान की हथकड़ी को खोला था और फिर उसे हथियार भी दिया था और उसी की वजह से बाकी दोनों गार्डों को मार दिया गया था।
जिसकी वजह से वो अकेली जिंदा बच गई थी। अब इधर विराट की टीम कहती है कि जाफर, तेरी लैब तो अब खत्म होकर ही रहेगी, और इस तरह ये सीरीज अगले भाग का इशारा करते हुए यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, और इसी तरह की बेहतरीन कहानियों को सुनने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और यदि आपको आने वाली फिल्मों की नोटिफिकेशन चाहिए तब आप घंटे के आइकन को भी दबा दें। मुझे उम्मीद है कि आप घंटे से मेरा मतलब समझ ही गए होंगे। तो दोस्तों, हम मिलेंगे किसी नई फिल्म की नई कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, शब खैर।